नमस्कार दोस्तों क्लासेट महारश्टा स्टेट बोर्ड मैथेमेटिक्स चप्टर नमबर 16 सर्फेस एरिया एंड वोल्यूम प्रेक्टिसेट 16.2 क्वेशन नमबर 1 तो क्वेशन नमबर 1 में इससे जो पहले वीडियो हुआ है उसमें क्वेशन नमबर 1 के दो क्वेशन हो चुके हैं तो हमें थर्ड कोशन स्वाल करना है क्वेशन क्या है लाइक और शेयर करें और बिल आइकन प्रेस करें जिससे के आपको आने वाले हर वीडियो के निटिफिडेशन मिल जाए और वो वीडियो आप सबसे पहले देख सके तो जो cylinder होता है वो इस farming में होगा अब यहाँ पर जो होगी वो radius होगी और यह जो length होगी वो होगी height तो radius यहाँ पी भी होगी top को और bottom को भी radius होगी और दोनों radius यहाँ पे same होगी तो हमें cut surface area और total surface area find करना है इस cylinder का radius और height यहाँ पे दी गई है तो हम यहाँ पे पहले formal लिखेंगे cut surface area तो cut surface area of cylinder is equal to 2 pi r e h cut surface area का formula है 2 pi r into e h 2 pi r बेस के perimeter उसे height से multiply करेंगे तो cut surface area हमें यहाँ पे मिलता है तो 2 into pi की जो value है वो लिखना है 22 by 7 into radius radius यहाँ पे दी गई है 2.5 multiply by height height की value है 7 cm तो यहाँ पे cancellation करना होगा 7 वन्जा 7 वन्जा 7 7 7 cancel अब सभी numerators के जो number से हैं उनमें multiply करना है तो 2 into 25 25 into 250 होगा एक डिजिट चोटकर पॉइंट 5.0 तो 5 को 22 से multiply करना है तो 22 5 जा 110 या फिर 5 2 जा 10 या फिर 5 जा 10 प्लस 1 11 बन हंड़ेड तेन तो 110 तेन सेंटिम्टर स्क्वेर यह होगा कर्ड सर्फिस एरिया अब हमें टोटल सर्फिस एरिया उप सिलेंडर फाइंड करना है तो हम यहाँ पे पहले फार्मूला लिखेंगे टोटल सर्फिस एरिया ऑफ सिलेंडर टोटल सर्फिस एरिया अब सिलेंडर is equal to 2 pi r in bracket r plus h तो 2 into pi k value 22 by 7 into radius k value 2.5 into height k value 2 π r टू पाई आर इंटू इन ब्रैकेट इंटू इन ब्रैकेट में लिखना है और प्लस एच आर की वैलिव 2.5 प्लस एच आइट की वैलिव 7 सेंटिमेटर तब यहां पे पहले हमें यहां पे मल्टिप्लाइ करना होगा या फिर कैंसलेशन हम बाद में करेंगे 2.5 को 2 से अगर हम मल्टिप्लाइ करते हैं तो 5.0 आता है 5 इंटू 22 यहां पे आएगा 110 डिएट बैस 7 मल्टिप्लाइट बैस 2.5 को 2.5 प्लस 7 2.5 में 7 प्लस करना है तो यहां पे होगा 9.5 अब 9.5 जो है उसे 7 से डिएड होता है यह नहीं है वो चेक करना है तो 7 से डिएड नहीं होगा यहां पे तो जो भी एप्रोग्जिमेट डिवजन आएगा वो हमें अंसर में लिखना है देखिए यहां पे अगर 110 यहां का एक 0 है मतलब 11 इंटू 10 होगा तो 10 से अगर हम मल्टिप्लाइ करते हैं 95 को तो एक डिजित डेसिमल पॉइंट आगे चला जाएगा तो यहां पे रहेगा 11 और यहां पे रहेगा 95 तो 11 इंटू 95 डिएड बाइ 7 अब इन दोनों का पहले हमें मल्टिप्लाइ करना है फिर जो भी मल्टिप्लिकेशन आएगा उसे हमें 7 से डिएड करना है तो 11 5 जा 55 यहां पे क्यारिफाई होगा 11 9 जा 99 99 प्लस 5 104 डिएड बाइ 7 तो यहां पे होगा 1045 डिएड बाइ 7 तो 1045 को 7 से हमें डिएड करना है तो 717 10 को डिएड करेंगे 3 रहेगा 34 74 जा 28 6 रहेगा 63 79 जा 63 फिर पॉइंट दिना है क्योंकि डिजिट यहां पे कतम हो चुका है 65-63 2 रिमेंडर 2 रहेगा 10 लेना है पॉइंट देकर उसके बदले में तो 7 2 जा 14 14 सब्टेट करेंगे तो 6 रहेगा 0 7 8 जा 56 4 फिर 75 जा 35 तो 149.285 सेंटिमिटर स्क्वेर यह होगा सब्सक्किलेmath और टोटल सेरफिस ए्रियाओं तो फिर फिर फूर्थ क्षेंट में रिडिएकस हमें दीगे है 70 सीनलाño इडिगे है सेंटरं पॉर इस यह होगार अगर ने sinds uh टो हॉट सर्फिस एरिया आ Alfसलिंडर यह फॉर्मले लिख लेते हैं नूуть आयार इंट विष अब यहां पर होगी value 2 into pi की value 22 by 7 into radius की value 70 into height की value 1.4 7 बंजा 7, 7 10 जा 70 10 से 1.4 को अगर हम multiply करते हैं तो यहां पर 14 होगा decimal point एक डिजिट आगे चला जाएगा 22 और 2 का multiplication होगा 44 multiplied by 14 अब 14 से 44 को हमें multiply करना है तो 14 फोर्जा 56 को 6 लिखना है 5 क्यारे लिखना है और 14 फोर्जा 56 plus 5 61 तो 616 सेंटिमेटर स्क्वेर का एरिया होगा कर्ड सर्फिस एरिया सिलिंडर का अब हमें टोटल सर्फिस एरिया फाइंड करना है तो हम यहां पे टोटल सर्फिस एरिया टोटल सर्फिस एरिया आप सिलिंडर सिलिंडर का टोटल सेंटिमेटर का फर्मला 2 pi r in bracket r plus h तो 2 into pi के value 22 by 7 into जो radius है वो 70 cm थी तो 70 70 plus height जो थी वो 1.4 cm तो 7 से हम यहाँ पे 70 को derived कर सकते हैं 7 वंजा 7 7 10 जा 70 22 into 244 into 10 440 multiplied by 70 plus 1.4 तो यहाँ पे होगा 71.4 अब 71.4 को हमें 440 से multiply करना है आप यहाँ पे multiplication कर सकते हैं जो भी multiplication आएगा उसमें जो decimal point है देखें यहाँ पे 0 है तो decimal point यहाँ पे आएगा decimal point cancel 714 को 44 से multiply करेंगे तो हम यहाँ पे 31416 इतना answer हमें यहाँ पे मिल जाएगा और वो होगा centimeter square क्योंकि area है इसलिए तो आप यहाँ पे आसान इससे multiplication कर सकते हैं तो इसलिए आप multiply करके चेक करेंगे answer question number 5 में यहाँ पे radius दी गए है 4.2 cm और height दी गए है 14 cm अब पहले हमें formula लिखना है से उन सभी का multiplication पहले हम 22 into 2 44 multiplied by 4.2 multiplied by 2 तो यहाँ पे होगा 8.4 42 to 84 एक डिजिट चोड़कर point दिना है तो 44 का जो multiplication है 8.4 के साथ आपको multiply करना है तो जो answer होगा 369.6 cm square आप multiply करके answer चेक करिए multiplication आसान है इसलिए हम multiplication की step यहाँ पे नहीं करेंगे आपको चौल करना है उतना ही time हमारा यहाँ पे save हो जाएगा तो next हम यहाँ पे total service area total surface area of cylinder का formula पहले लिखेंगे 2 pi r in bracket r plus h फिर हमें जो radius और height की value दीगी है वो हम यहाँ पे substitute करेंगे तो 2 into pi की value 2 into 2 by 7 into radius जो दीगे है यहाँ पे 4.2 है into bracket में r plus h 4.2 प्लस height 14 तो यहाँ पे 7 से 4.2 को divide करना है तो 7 वंजा 7 7 से 4 को divide नहीं होगा तो 0 लेकर point देना है 42 को 7 6 से 42 तो अब इन सभी का multiplication करना है तो 22 तूजा 44 multiplied by 0.6 multiplied by 4.2 2 plus 14 14 plus 4 यहाँ पे होता है 18.2 अब हमें तीनो numbers का multiplication करना है और answer लिखना है जब हम तीनो numbers का multiplication यहाँ पे करेंगे तो यहाँ पे आएगा 480.48 cm2 अगर units meter में है तो यहाँ पे meter स्क्वेर आएगा centimeter में दिये जए है इसलिए centimeter का square यह हमें यहाँ पे area लिखना है तो इस video में इतना ही दोस्तो question number one जो था उसमें total five questions थे जो कि हमने यहाँ पे solve कर लिए है तो total questions जो है question number one के हो चुके और main question number two और three four ऐसे भी two three four तीन questions है जो कि हमें next video में solve करना है तो यह video देखने के लिए आप से भी का बहुत बहुत धन्यवाद आप यह यह